पूर्व मुखी मंत्री और नेशनल कॉन्फरेंस के वरिष्ट नेता फारुक अब्दुल्ला के पाक अधिक्रत कश्मीर पर दियेगे बयान के समर्थन में उत्रें एक्टर रिशी कपूर ने P.O.K. पाकिस्तान को देने और कश्मीर को भारत का हिस्सा कहकर इस विवात को सुलजाने की बात कही है। दरसल श्यनिवार को फारुक अब्दुल्ला ने कहा था कि पाक अधिकरत कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है और उसे पाकिस्तान से कोई चीन नहीं सकता। उन्होंने ये भी कहा कि कश्मीर का जो हिस्सा भायत के पास है वो भारत का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि चाहे कितनी भी जंग क्यों न हो चाहे ये नहीं बदलने वाला। अब्दुल्ला किसी बयान पर रिशिकापूर ने ट्वीट कर उनका समर्थन किया और अपने ट्वीट में एक भावनात्ता का पील दी रिशिन ने उनका समर्थन करते हुए लिखा फारुक अब्दुल्ला जी सलाम सर मैं आपसे पौन रूप से सहमत हूँ जम्मू कश्मीर हमारा है और पियोके उनका हमारी समस्या के समाधान का एक ही तरीका है मैं 65 साल का हो चुका हूँ और बढ़ने से पहले पाकिस्तान देखना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि मेरे बच्चे अपनी जड़े देखें बस करवा दीजे जय माता दे रिशी कपूर किस इमोशनल अपील पर जहां कुछ पाकिस्तानी फैंस ने उनकिस बात का समर्थन किया तो वहीं कई फैंस ने रिशी कपूर की शराब पीकर ट्वीच करने की आदत का मजाख उडाया आपको उतादी के रिशी कपूर की पत्नी नीतू दकपिल शर्बा शो में रिशी कपूर की शराब पीने की आदत का जिकर खड़ चुकी है ऐसे में कई लोगों ने स्ट्वीच को शराब का असर कहे कर मजाख नी उडाया टीम इंडिलिंग्स